Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशंस कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे provide।
Hello everyone, so in this video हम 28 और 29 मई के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल सेशन रहेगा, एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले हम बात करते हैं नेशनल मेडिकल डिवाइसेस पॉलिसी 2023 की। ये किसके द्वारा लॉन्च की गई थी, क्या इसका रोल रहेगा, इसके बारे में देखेंगे। इसी के साथ साथ हम देखेंगे AMD C F ये भी लॉन्च किया गया था अभी रिसेंटली। तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं कि नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। ठीक, ministry of health and family welfare के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, अगर मिनिस्ट्री का नाम पूछा जाए। जैसा नाम सजेस्ट कर रहा है नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी, ये क्या है कि जो डिवाइसेस होंगे ना मेडिकल डिवाइसेस, क्यों ना हम उनको अपनी कंट्री में ही बनाएं, ठीक है, उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप किया जा सके ताकि एक तो हम उनकी कंस्ट्रक्शन कर सकें और दूसरा उससे रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके हम मेडिकल सेक्टर में आगे बढ़ सकें। इसका आप एक एग्जांपल देख सकते हैं, इंडिया क्यों इतना ज़्यादा उत्सुक है यहाँ पर, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे आपने देखा था जब पूरी दुनिया में medical devices, medical equipments, medicines की कमी हो गई थी, तब इंडिया ने आगे निकल के आया था और इंडिया ने ही डिफरेंट कंट्रीज़ को यहाँ पर एक्सपोर्ट किए थे ये सारे प्रोडक्ट्स, राइट। तो उसी में आगे बढ़कर हमने यहाँ पर national medical device policy launch की कि क्यों ना हम अपने ही प्रोडक्ट्स अपने देश में बनाएं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम देखें डिफेंस सेक्टर में हमने आत्मनिर्भर भारत को अपनाया, हमने मेक इन इंडिया को अपनाया ताकि जो डिफेंस के इक्विपमेंट है, टेक्नोलॉजी, हम दूसरी कंट्री से इंपोर्ट ना करके क्यों ना उनको अपने घर में ही बनाएं, करेक्ट। फिर इसके बाद आ जाता है A M D C F। ये A M D C F क्या है, जो ये भी लॉन्च किया गया और ये भी मनसुख मांडविया जी के द्वारा ही लॉन्च किया गया था। A M D C F है assistance for medical device cluster for common facilities, ठीक है, ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन किया जा सके यहाँ पर, इसलिए ये भी लॉन्च किया गया था, राइट। मूविंग ऑन, तो आप देख सकते हैं union health minister Mansukh Mandaviya, इन्होंने लॉन्च किया नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसीज 2023 को, एज वेल एज इन्होंने यहाँ पे लॉन्च किया A M D C F, दोनों चीज। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं prime minister Narendra Modi. Prime minister Narendra Modi ने अभी फ्लैग ऑफ किया उत्तराखंड की पहली वंदे भारत ट्रेन को, जो कि देहरादून से दिल्ली के बीच में रहेगी। अब देखो वंदे भारत ट्रेन कहीं पर भी आ जाए इंडिया में, जहां पे भी फ्लैग ऑफ की गई ना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई है, चाहे वो वर्चुअली की गई हो, चाहे वो फिजिकली प्रेजेंट होकर की गई हो। ठीक, अभी जो रिसेंटली है ये उत्तराखंड की है, ये पहली वंदे भारत ट्रेन रहेगी उत्तराखंड की, कहाँ से कहाँ तक, देहरादून से दिल्ली के बीच में रहेगी, ठीक है। एंड ये छठी वंदे भारत ट्रेन रहेगी जो कि दिल्ली को किसी दूसरी स्टेट से कनेक्ट कर रही है, करेक्ट। इसी के साथ साथ एक और चीज याद रखेंगे, उत्तराखंड 100% उत्तराखंड का जो रेल रूट है वो 100% इलेक्ट्रीफाइड हो गया, ठीक है। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। तो चीफ मिनिस्टर कौन है उत्तराखंड के? पुष्कर सिंह धामी जी। गवर्नर कौन है? General retired Gurmeet Singh. And यहीं पे याद रखेंगे Nanda Devi national park, valley of flowers national park, right, ये सब आपके कहाँ पर है? उत्तराखंड में, और ये दोनों यूनेस्को साइट्स भी हैं।
नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आते हैं नेम द कैंपेन जिन्हों जो लॉन्च किया गया to promote digital transactions in gram panchayat level. ठीक, डिजिटल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करने के लिए अभी क्या कैंपेन लॉन्च किया गया था वो पूछा गया आपसे, बताइए। To promote digital transactions at gram panchayat level, तो वो रहेगा समर्थ। समर्थ नाम का एक इनिशिएटिव यहाँ पे एक कैंपेन लॉन्च किया गया था जिसके अंडर पचास हजार ग्राम पंचायत में डिजिटल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करने की यहाँ पे बात की गई। ठीक है, अब क्योंकि हम जानते हैं सब कुछ आपका ऑनलाइन शिफ्ट हो रहा है, सब कुछ आपका डिजिटाइज्ड हो रहा है, आप देखेंगे यूपीआई का यूज़ कितना ज़्यादा बढ़ गया है। एंड यूपीआई आप ये समझ लिए it will be a game changing thing for India, क्योंकि इससे पूरा देश, पूरी हम देखेंगे देश यूपीआई को यूज़ करता है फॉर ट्रांजैक्शन पर्पसेस। ठीक, तो इसीलिए रूरल एरियाज में भी ट्रांजैक्शन को बढ़ाने के लिए ग्राम पंचायत में पचास हज़ार ग्राम पंचायत को टारगेट किया गया अंडर this initiative समर्थ। ठीक है, ये समर्थ लॉन्च कहाँ पे किया गया था? लखनऊ में लॉन्च किया गया था, यूपी में, करेक्ट। किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो ये गिरिराज सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया था। मिनिस्ट्री का नाम पूछा जाए तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। ठीक, फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे ये एक फरवरी 2023 को इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था और ये 15 अगस्त तक इनिशिएटिव आपका चलेगा। इस इवेंट के दौरान यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्य, योगी आदित्यनाथ ने भी यहाँ पे एड्रेस किया इस कैंपेन को। ठीक है, और बेसिक एम क्या था कि डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ाने की यहाँ पे बात की गई इन द ग्राम पंचायत। ठीक है, एंड स्पेसिफिकली वीमेंस में भी इसको बढ़ाने की यहाँ पे बात की गई। फिर इसी के साथ साथ अगर हम वीमेन ट्रांजैक्शंस की बात कर रहे हैं तो एक और चीज़ याद रखेंगे, बीसी सखी योजना। ये जो बीसी सखी योजना है ये किस स्टेट के द्वारा लॉन्च की गई? यूपी के द्वारा लॉन्च की गई थी। और ये बीसी सखी योजना क्या है कि जो वीमेन रेजिडेंट है ना यूपी की, उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराने की यहाँ पे बात की गई, उनको अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराने की बात की गई ताकि अंडर दिस स्कीम उन लोगों को, उन वीमेन्स को जॉब एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिल सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं समर्थ, ये क्या है, एक कैंपेन है जिसने प्रमोट किया digital transactions at the gram panchayat level. Next आ जाते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पर। अभी रिसेंटली यूनिसेफ W H O, World Health Organization and World Bank, इन तीनों के द्वारा मिलके एक रिपोर्ट रिलीज की गई levels and trends in children malnutrition. इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया से 18.7% ऑफ द चिल्ड्रन ऐसे हैं जो शिकार हुए वेस्टिंग के, मतलब उनको प्रॉपर डाइट नहीं मिली, उनको प्रॉपर खाना नहीं मिलता है। जैसे अगर हम देखें तो आजकल आप कहते हैं ना कि तीन टाइप का खाना तो मिनिमम होना चाहिए, उसके बाद स्नैक्स हो गए आपके वो अलग, करेक्ट। लेकिन आप ये समझिए अभी भी बहुत पॉपुलेशन ऐसी है पूरी दुनिया में जिनको एक टाइम का खाना भी प्रॉपर नसीब नहीं होता है। उनके शरीर में जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है ना वो बहुत ज़्यादा कम होती है एंड डेली बेसिस पे जो वो काम करते हैं उसकी पूर्ति के लिए जो अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन चाहिए होता है वो बहुत कम रहता है। ठीक है, तो याद रखेंगे World Bank Group the joint child nutrition malnutrition estimate, ये रिपोर्ट रिलीज की गई थी जेएमई 2023 के लिए, जिसमें बताया गया कि 18.7% of the Indian children were affected by wasting in 2020 due to poor nutrient intake और रेकरेंट इलनेसेस। करेक्ट। फिर इसी के साथ साथ एक और डाटा याद रखेंगे, अगर हम बात कर रहे हैं तो 148.1 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे थे अंडर द एज ऑफ 5 जो कि स्टंटेड थे, जिनकी हाइट में रुकावट थी। 45 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे थे जो कि वेस्टेड थे, ये ग्लोबली मैं बात कर रहा हूँ। और 37 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे थे जो कि ओवरवेट थे। करेक्ट। चलिए इसी के साथ साथ एक और चीज याद रखेंगे, इंडिया लार्जेस्ट कंट्री है साउदर्न एशिया रीजन में, which has half of its children with wasting in the world we live. Correct. और ये डाटा रिपोर्ट किसके द्वारा, यूनिसेफ, डब्ल्यू एच ओ और वर्ल्ड बैंक के द्वारा मिलकर रिलीज की गई थी। नेक्स्ट बात करते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस की। सेबी ने सेटअप की एक इंटरमीडिएटरी एडवाइजरी पैनल जो कि लेड की जाएगी फॉर्मर ईडी एस रवि रविंद्रन के द्वारा। तो याद रखना सेबी के द्वारा ये सेटअप की गई थी कमेटी, 21 मेंबर की ये कमेटी रहेगी और इसको जो चेयर किया गया है इस कमेटी के जो चेयरमैन रहेंगे वो कौन रहेंगे, वो रहेंगे फॉर्मर डायरेक्टर एस रविंद्रन जी। ठीक, ये कमेटी एडवाइस करेगी सेबी को on various changes in the legal framework कि कैसे exchanges, depository participants, clearing corporation and other stock market exchanges से रिलेटेड हम क्या नए नए रूल्स ला सकते हैं, क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं और कैसे इंप्रूवमेंट ला सकते हैं इस सेक्टर में। करेक्ट। सेबी की बात करें तो माधबी पुरी बुच चेयरपर्सन रहेंगी, मुंबई महाराष्ट्र हेडक्वार्टर एंड 1992 में सेबी को एस्टेब्लिश करा गया था।
मूविंग ऑन, नेक्स्ट आ जाते हैं आरबीआई। आरबीआई ने अभी सैंक्शन किया merger of the Maratha cooperative bank with the Cosmos cooperative bank. I repeat, RBI ने सैंक्शन किया है voluntary scheme of amalgamation of Maratha Sahakari bank with the Cosmos cooperative bank. तो मतलब हम कहें मराठा सहकारी बैंक आपका किसके साथ मिल जाएगा अब? कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक के साथ, विद इफेक्ट फ्रॉम उनतीस of May. This means that all the branches of the Maratha Sahakari bank जो कि मुंबई महाराष्ट्र में है will function as the Cosmos cooperative bank limited जो कि पुणे महाराष्ट्र में रहेगा। करेक्ट। चलिए आरबीआई की यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं तो कौन रहेंगे गवर्नर? शक्तिकांत दास। चार डेप्टी प्राइम, डेप्टी गवर्नर्स होते हैं यहाँ पे, मुंबई महाराष्ट्र हेडक्वार्टर, और फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट आ जाते हैं, किस बैंक ने साइन किया एक एग्रीमेंट आईसीसीएल के साथ as its clearing and settlement bank? तो वो रहेगा आपका इंडियन बैंक। इंडियन बैंक ने अभी आईसीसीएल के साथ टाई अप किया as their clearing and settlement bank. काफ़ी इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। यहीं पे याद रखेंगे महेश कुमार बजाज, ये तो थे आपके executive director from Indian bank, Mahesh Kumar Bajaj. इन्होंने अब ये जो एग्रीमेंट है ये एक्सचेंज किया देविका शाह के साथ जो कि एमडी एंड सीईओ हैं आईसीसीएल की। ठीक है, आईसीसीएल के आपका Indian clearing corporation limited, correct. तो इंडियन बैंक ने साइन किया एक एग्रीमेंट आईसीसीएल जो कि है इंडियन क्लियरिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ as their clearing and settlement bank. यहाँ पर इंडियन बैंक फैसिलिटेट करेगा कई बैंकिंग सर्विसेज को to the members of BSE for clearing and settlement option operations. ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं फिर हम बात कर रहे हैं कि किस कंपनी ने which company led consortium bank bags 15,000 crore rupees BSNL contract for 4G deployment. देखो ये 4G क्या है, जैसे 2G आया था second generation, 3G generation, fourth generation और अब फिफ्थ जनरेशन आ गया, अब तो सिक्स जनरेशन आने की भी बात की जा रही है। तो ये जो फोर्थ जनरेशन है ना, ये इंटरनेट की स्पीड्स के हिसाब से बात की जाती है। सिंपल टर्म्स में अगर देखें कि आपकी कितनी स्पीड रहेगी, टू जी में कम होती थी, थ्री जी में और फास्ट हुई, फोर जी में और फास्ट हुई, और अब तो फाइव जी आ गया आपके मोबाइल फ़ोन्स में। और पहली कंपनी बनी थी एयरटेल जिन्होंने फाइव जी लॉन्च किया था, करेक्ट। हाई इंटरनेट स्पीड रहती है यहाँ पे फाइव जी की, और फोर जी की भी कम नहीं होती, लेकिन फोर फाइव जी के कंपैरिजन में four G is little bit slow. तो अभी रिसेंटली पंद्रह सौ करोड़ रुपए, पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया टीसीएस लेड कंसोर्टियम को फ्रॉम बीएसएनएल, ताकि फोर जी की डिप्लॉयमेंट की जा सके, करेक्ट। और ये जो कंसोर्टियम है ये कंसिस्ट करता है तेजस नेटवर्क का भी इसमें साथ रहेगा, और इनके साथ मिलके तेजस नेटवर्क के साथ मिलके टाटा ग्रुप के साथ मिलके टीसीएस के साथ मिलके यहाँ पर ये काम किया जाएगा।
और जो डेडलाइन दी गई है यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा to BSNL for rolling out 4G service, वो रहेगी अगस्त 2023 की। ठीक, and deadline for 5G service यहाँ पे क्या है, बाय द एंड ऑफ 2023, मतलब दिसंबर 2023 तक। मूविंग ऑन, नेक्स्ट पे आते हैं, who was honoured with the commemorative blue plaque. तो अभी ये कमेमोरेट ब्लू प्लेक से किनको सम्मानित किया गया, वो रहेगा London home of Princess Sophia Duleep Singh. I repeat, London home of the Princess Sophia Duleep Singh. ये तो है 2023 के लिए। अगर बात करूं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि लास्ट ईयर 2022 के लिए किनको कमेमोरेटिव ब्लू प्लेक से ऑनर किया गया था, वो था लंदन हाउस ऑफ दादा भाई नौरोजी। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, 2022-23 का दोनों याद रखेंगे, करेक्ट। ये ब्लू प्लेक दिया क्यों जाता है? ये basically is given in the field of, जैसे सेवरल फील्ड्स में रिकॉग्निशन के लिए, जैसे आपका arts, music, social reforms and आपका एक्टिविज्म वगैरह। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Who has been appointed as the MD and Chief Executive Officer of Karnataka Bank? तो वो रहेंगे एस हरिहरा शर्मा जी। श्री कृष्ण हरिहरमा शर्मा जी को इनको अपॉइंट किया गया as the managing director and chief executive officer of Karnataka Bank. ठीक है, कितने टाइम पीरियड के लिए? 3 साल के लिए इनको ये अपॉइंट किया गया है। ठीक, एंड ये क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि किनको अभी नया अपॉइंट किया गया MD and CEO for Karnataka Bank, वो है एस हरिहरा शर्मा। कितने टाइम पीरियड के लिए? 3 साल के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। ठीक, कर्नाटका बैंक की अगर मैं बात करूं तो पी प्रदीप कुमार ये आपके पार्ट टाइम चेयरमैन रहेंगे एंड मैंगलोर कर्नाटक, मैंगलुरु कर्नाटका में आपका हेडक्वार्टर रहेगा कर्नाटका बैंक का। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं एस हरिहरा शर्मा जी को। नेक्स्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है फ्रेंड्स, इसको नोट करके चलेंगे। Who has been appointed as the member of the advisory committee of COP 28, Conference of Parties 28, जो कि आपके इन्वायरमेंट के ऊपर बात करेगी, इन्वायरमेंट के ऊपर आपके रूल्स बनाएगी, आपके गोल्स बनाएगी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर बात करेगी, राइट। हमारे जो एजेंडाज होंगे कि हमें कैसे इन्वायरमेंट को प्रोडक्ट, प्रोटेक्ट करना आगे बढ़ते हुए, उसके ऊपर यहाँ पे बात की जाएगी। ठीक, तो ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 28 ये किस लिए थी? On United Nation framework for convention on climate change के ऊपर रहेगी। ठीक है, कब होगी ये, अ, कहाँ पर होगी कॉप 28? ये किस कंट्री के द्वारा होस्ट की जाएगी? यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा होस्ट की जाएगी। इसी साल होगी ये आपकी 30 नवंबर से लेके ग्यारह दिसंबर, बारह दिसंबर तक ये आपका इवेंट रहेगा, ठीक है, कॉप 28 का, और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इसको होस्ट कर रहा है। तो अभी क्वेश्चन आता है कि किसको अपॉइंट किया गया है member of the advisory committee of the COP 28, वो रहेंगे मुकेश अंबानी, ठीक है। Chairman and managing director of Reliance Industries Limited, इनको अपॉइंट किया गया है as the member of advisory committee to the president of the 28 session of the conference of parties. ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है मुकेश अंबानी। नेक्स्ट है परमिंद्र चोपड़ा। परमिंद्र चोपड़ा ये पहली women chairman and managing director बनेंगी of the Power Finance Corporation. Parminder Chopra set to become the first women chairman and managing director of the PFC Power Finance Corporation, जो कि इंडिया का largest non banking financial company है and central public sector undertaking under the Ministry of Power. Public Sector Enterprise Board PESB has recommended Parminder Chopra for the role of chairman and managing director of Power Finance Corporation. ये रिप्लेन किस रिप्लेस किसको करेंगी? First women chairman and managing director of Power Finance Corporation Parminder Chopra, ये रिप्लेस करेंगे रविंद्र सिंह ढिल्लों को। और ये कितने टाइम पीरियड के लिए यहाँ पे अपॉइंट की गई हैं? तो थ्री इयर्स के लिए इनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया है, करेक्ट। इनको परमिंद्र चोपड़ा को 35 इयर्स का experience in the power sector including the National Hydro Electric Power Corporation of India and the Power Grid Corporation of India Limited. Next next आ जाते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर। नासा के दो मिशंस की बात करते हैं। एक तो है आपका ट्रॉपिक्स। ट्रॉपिक्स जैसा नेम सजेस्ट करता है ये आपका वेदर मॉनिटरिंग सैटेलाइट रहेगी, जो किसके द्वारा लॉन्च की गई थी? नासा के द्वारा लॉन्च की गई थी एंड ये न्यूजीलैंड से इसको लॉन्च किया गया था। ठीक, दूसरी आ जाती है सुपरबिट। सुपरबिट के फुल फॉर्म याद रखेंगे, super pressure balloon imaging telescope. I repeat, super pressure balloon imaging telescope. ये आपका क्या है? एक नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है सुपरबिट। ये बेसिकली क्या है? पहला साइंस मिशन टू नासा जिसने दो रेवोल्यूशंस पूरे करे ऑफ द साउदर्न हेमिस्फीयर, और ये दोनों नासा के आपके मिशंस रहेंगे। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि ट्रॉपिक्स एंड सुपरबिट ये किस कंट्री के या फिर किस स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के मिशन है, तो ये आपके नासा के दोनों मिशन रहेंगे। अगर नासा की बात करूं तो एडमिनिस्ट्रेटर कौन रहेंगे यहाँ पे? Bill Nelson. हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा इसका? वॉशिंगटन डीसी में।
फिर नेक्स्ट पे आते हैं इंडियन नेवी एंड इसरो, इन दोनों के द्वारा मिलके अभी एक गगनयान रिकवरी ट्रेनिंग प्लान को जॉइंटली रिलीज किया गया है। कहाँ पर? At the W S T F I N S Garuda Kochi में। ये डब्ल्यू एस टी एस क्या है? वाटर सर्वाइवल ट्रेनिंग फैसिलिटी, ठीक है। At the water survival training facility at I N S Garuda इस गगनयान रिकवरी ट्रेनिंग प्लान को जॉइंटली लॉन्च किया गया इंडियन नेवी एंड इसरो के द्वारा मिलकर। ठीक, इंपॉर्टेंट है, मार्क करेंगे इसको। चेयरमैन कौन है इसरो के? के सिवान। हेडक्वार्टर कहाँ है? बैंगलोर कर्नाटका में। एंड 1969 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था। नेक्स्ट आ जाते हैं ऑब्यूटरी पर। Kannada writer and Sahitya Akademi awardee G H Nayak, इनका रिसेंटली निधन हो गया है मैसूर कर्नाटका में at the age of 88। I repeat, Kannada writer and Sahitya Akademi award winner G H Nayak, right, इनका रिसेंटली निधन हो गया in Mysore Karnataka at the age of 88, correct. चलिए, और इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था 2014 में। नेक्स्ट पे आते हैं बुक्स एंड ऑथर्स। बुक का नाम है रिंग साइड। इस बुक को ऑथर किया गया है डॉक्टर विजय दारदा के द्वारा और इस बुक को रिलीज किया जाएगा बाय शशि थरूर। ये जो बुक है ये कंपाइलेशन है ऑफ विजय दारदास वीकली आर्टिकल्स जो कि पब्लिश की गए थे लोकमत मीडिया ग्रुप न्यूज़पेपर में and other prominent national and regional dailies में ऑफ द कंट्री बिटवीन 2011 से 2016 के बीच में। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं state news. Government of India के द्वारा अभी कुछ चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया गया 5 हाई कोर्ट्स। अगर हम देखें बॉम्बे, मद्रास, हिमाचल प्रदेश, केरला और राजस्थान, ये नई अपॉइंटमेंट किए हैं। एक बार वीडियो को पॉज कर लो, पढ़ लो इनको और नोट ज़रूर ले लेना, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पर। Union health minister Mansukh Mandaviya ने लॉन्च किया नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी 2023 के लिए। PM Modi flagged off Uttarakhand first Vande Bharat train, ये देहरादून से दिल्ली के बीच में रहेगी। Ministry of rural development Giriraj, minister of rural development Giriraj Singh, इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया Samarth campaign to promote digital transactions at gram panchayat level. UNICEF, W H O and World Bank, इन तीनों के द्वारा मिलके एक रिपोर्ट रिलीज की गई जिसमें बताया 18.7% of the Indian children were affected by wasting. SEBI ने सेटअप किए एक intermediary advisory panel to led by former ED S Ravindran.
आरबीआई ने सैंक्शन किया merger of Maratha cooperative bank with the Cosmos cooperative bank. Indian bank ने Indian bank empanelled as clearing and settlement with ICCL. TCS led consortium bags 15,000 crore BSNL contract for 4G deployment. Princess Sophia Duleep Singh, इनके लंदन होम को अभी रिसेंटली कम्युनिटी ब्लू फ्लैग से सम्मानित किया गया 2023 के लिए। और यही अगर मैं 2022 की बात करूं तो वो रहेगा लंदन होम ऑफ दादा भाई नौरोजी, जिनको ब्लू फ्लैग से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट, श्री कृष्णन हरिहरा शर्मा, तो ये एस हरिहरा शर्मा इनको अपॉइंट किया गया है MD and CEO of Karnataka bank. Mukesh Ambani chairman and managing director of Reliance Industries, इनको अपॉइंट किया गया member of advisory committee of COP 28 जो है होस्ट की जाएगी यूएई के द्वारा। परमिंद्र चोपड़ा ये पहली women chairman and managing director बनी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की। रॉकेट लैब ने लॉन्च किया second pair of sats for NASA storm tracking TROPICS और साथ ही साथ सुपर बिट, ये दोनों नासा के मिशन रहेंगे। इंडियन नेवी एंड इसरो इन्होंने जॉइंटली रिलीज किया गगनयान रिकवरी ट्रेनिंग प्लान, कहाँ पर? At INS Garuda. Then Kannada writer and Sahitya Akademi awardee G H Nayak, इनका रिसेंटली निधन हो गया। डॉक्टर विजय दारदा की एक नई बुक रिलीज की है इन्होंने, ऑथर की है रिंग साइड, जो कि रिलीज की जाएगी शशि थरूर के द्वारा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया chief justice of 5 high courts, ये आप डायरेक्टली पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs. अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पार्ट पर। पहला, होम मिनिस्टर अमित शाह ने फाउंडेशन स्टोन ले किया और एनएफएसयू जो कि है national forensic science university as well as Assam police Setu portal को भी यहाँ पे लॉन्च किया गया। नेक्स्ट, जो फर्स्ट एवर नाइट लैंडिंग की गई है अभी आईएनएस विक्रांत पर, वो की गई मिग 29 के के द्वारा। पहले इससे और तेजस के द्वारा मिलके आपकी दिन में लैंडिंग की जाती थी, लेकिन first time first ever night landing अभी की गई। नेक्स्ट, साउथ कोरिया के द्वारा नेक्स्ट जनरेशन स्मॉल सैटेलाइट 2 को अभी लॉन्च किया गया, जो कि पहली कमर्शियल ग्रेड सैटेलाइट रहेगी। Next, world schizophrenia awareness day कब ऑब्जर्व किया जाता है? 24 मई को ऑब्जर्व किया जाता है। आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा एक डाटा रिलीज किया गया जिसमें बताया गया कि ग्लोबली अगर हम इन्वेस्टमेंट का ट्रेंड देखें तो हम ग्रीन एनर्जी में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं as compare to that of fossil fuels. Next, Al Mohd Al Hindi, ये एक एक्सरसाइज थी जो कि नेवीज के बीच में कंडक्ट कराई गई between India and Saudi Arabia. Location क्या रहेगी? सऊदी अरेबिया में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था और ये सेकेंड एडिशन रहेगा इस अल मोहद अल हिंदी एक्सरसाइज का between the navies of this two countries. Next आ जाता है फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने साइन किया एक एग्रीमेंट 6 स्टेट्स के साथ to start digital crop survey. काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेट्स रहेंगी Assam, Gujarat, MP, Odisha, Rajasthan and UP.
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs। अब आ जाते हैं होमवर्क सेक्शन पे। सिटी ऑफ डेड, ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि किस कंट्री में लोकेटेड है। सेकेंड, सेंडाई फ्रेमवर्क, ये भी न्यूज़ में था, ये एसोसिएटेड है किस फील्ड के साथ। थर्ड, गेन्स, ये एक स्टार्टअप चैलेंज है जो कि लॉन्च किया गया किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा। तो दोस्तों ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे। आई होप आपको सेशन पसंद आया। पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपके क्या व्यूज़ रहेंगे। ये करोगे तो इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगी फ्रेंड्स, ताकि मैं आपके लिए और बेटर कंटेंट डेली बेसिस पे ला सकूं। So that's all for the day. Thank you and have a nice day.
Friends ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। That's all for the day, friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel, you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this, friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official. In the end, friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com, and I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.